आज मैं फेशल के बारे में बता रही हूं अच्छे से मैंने फेश को धुलवा लिया है और ब्लीच कर लिया है और मैंने अच्छे से बेल्ट को टाइट बाद लिया है मैंने क्लिंजिंग में से ही आ है अच्छे से फेश पे लगाते हुए डोट-डोट करते हुए लगा रही मैंने क्लीन आप करना स्टाट कर दिया है कि क्लीन आप मैंने कली के हिस्से में से स्टार्ट किया है यहीं आप दिखिये तें कि खेली अच्यसे बoney अच्छे से दौत पर के से हम के सटे में घालो परनार पर अछिक अक्पresh थे़ियों आप इस तरह से फैशर करें आप इस तरह से आप घर में आप फेश्यल भी फूल कर सकते हैं कि यह में स्क्रॉब क्लीन अप कर रही हुँ हूं तो मैंने सबसे पहले क्लीन अप को लिलिया है अच्छे से पूरे ही फेश्यल के ही स्टैप मैं कर रही हूं मैंने थोड़ी सी स्पीड बना दी है और आप देखिए और सिखिए और वीडियो अच्छा लगे तो मुझे लाइक चुरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना मैंने पूरी ही जगा अच्छे से चार्यों उंगली से और अंगुठी से ही मैं फेशल कर रही हूं नाके रिये पे अच्छे से अंगुठे से और आख के नीचे मैं अच्छे से मासाज कर रही हूं अंगली के तीर उंगली से भी आप इस तरह से मासाज करोगे इससे आपका ब्लड सर्कूलेशन अच्छा होता है इससे आप थोड़ा सा प्रेसर करके करोगे एक दम ही टीप क्लिंजिंग होता है अब मैंने अच्छे से क्लीन अप हो जाने के बाद मैंने 5-7 मिनिट क्लीन अप की है और मैंने अच्छे से स्पंज से पानी में भीगो के निचो लिया है और अच्छे से पूरे ही फेस में में पोच लिया है आपके निचे और पूरे ही फेस में अच्छे से ही मैंने क्लीन को और डस्ट को जो भी फेस पे डस्ट जमी होई है उसे निकल जाता है हुआ है अब मैंने दूसरी की वारी है यू मैंने स्क्रब ले लिया हैcken अच्छी से डॉट करते हुए मैं आप मुद्धे के मैं किस तर से जारा हे हुएम इस तर आप भी जारा को और ऐसे आप गठ लाके कर सकते हुए या फिर आप अपने कुस्टमर को भी इस तरह से कर दे सकते हूँ तो अच्छे से गले के इरिया से स्टार्ट करोगे और अच्छे से आप उपर ही ले जाते हुए इस तरह से थोड़ा सा हातों को प्रेशर करते हुए देखिए कि आपके कस्टमर के थोड़ी स्किन के हिसाब से आप उसे पॉइंट दे सकते हैं और प्रेशर दे सकते हैं आपके कस्टमर की जो सेंसेटिव स्किन है तो आप हलके ही हाथ से करना चाहिए फेशियल या क्लीन आप या स्क्रबी आपको कुछ भी अपके कुस्टमर को देख के ही करना चाहिए इनकी थोड़ी सेंसेटिव स्कीन नहीं है इसलिए में थोड़ा सा जादा प्रेसर करते हुए ही कर रही है दिखे के अच्छे से मैं आखों के उपर आइब्रो पे और फोरेड एरिया पे गले पे अच्छे से में सब जगे जहां भी हाथ लगाती हूं वहां पे कहीं भी उठाती नहीं हूं और कान पे अच्छे से एक्विपेंचर को देते हुए पूरे जगे आखों पे मसाज करते हुए ही फेशल करना चाहिए अच्छे से थोड़ी थोड़ी देर में पानी को ले लेना ही जाएं में आपके 아7 में अछिसमें मिलता है 색깔 ग मोश्चर मिलता है और आप अच्छे से मासाज भी कर सकतें इसलिए पानी या फीर आप मिल्क का भी यूज़कर सकते हम यह नहीं मैंने अच्छे से मासाज कर दीहें पूरा ही स्टेप दिखा दिया है पूरा फेशल नहीं दिखा रही हूँ थोड़ा सा काटते हुए आप पोर हो जाओगे इसलिए मैंने थोड़ा ही दिखाया है और आगे का हिस्सा मैंने काट दिया है अब मैंने 10 मिनिट तक इस तरह से रेग्यूरर मसाज की है और मैं ले लिए है अब मैंने अच्छे सी फ्रूटब सेक निकाला लिया है और पूरे ही चहरे पे लगा रही हूँ कि आपके पास इस तरह की ब्रस हैप ब्रस से लगा सकते है या फेट नहीं है तो आप उंगली से वी बाफrick को लगा सकते हैं आदे आप कि आखों के आंखों गली सब चके ही लगा लेना चाहिए देखे के यह स्क्रॉप क्लीन अप आपको कैसा लगा यह वीडियो अपने पूरा देखा आपको किस तरह से लगा मुझे पॉमेंट करके चरूर होता है और यह वीडियो यहां तक देखा और मैंने यह आपके उपर भी लगा रही है आपको रिंगल है यह वहां पे प्लैक एरिया जादा है तो आपको यहां बेबी फेस्टेक लगाना ही चाहिए और गले में सब जगा जहां भी आपकी स्कीन बेजान सी है वहां पे फेस्टेक लगाना ही चाहिए और यह स्क्रॉप तरहां थोड़ी सी मसाज करने के बाद अच्छे से उसे क्लीन कर लिया है दिखिए के एक दम से ही में अब क्लीन हो जाने के बाद आप रीजल देख सकते हैं यहां तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर देना.